नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, दुनिया की सारे मनुष्य एक वस्तु की तलाश में भटक रहे हैं अलग अलग दिशा में। और वस्तु क्या है? जीवन की शांति। उस जीवन की शांति को पाने के लिए दुनिया के सारे मनुष्य अलग अलग दिशाओं में भटक रहे हैं। और ये भटकाव कोई नई बात नहीं, सदियों से चला आ रहा है। और ये परम सत्य, अकाट्य सत्य है कि जब तक मनुष्य को जीवन में शांति का अनुभव नहीं हो जाता है, उसके जीवन की सुख की अनुभूति उसे प्राप्त नहीं हो सकती। और जीवन में शांति का अनुभव होता है श्वासों का संतुलन, श्वासों के उस रहस्य की अनुभूति, श्वासों में विराजमान चैतन्य सत्ता का अनुभव, और ये गुरु महाराज जी कराते हैं। यदि गुरु महाराज जी का ज्ञान है तो सुमरण, सत्संग, सेवा करें, क्योंकि ये बातों का विषय है ही नहीं, परिचर्चाओं का विषय है ही, अनुभव का विषय है भाई, परिचर्चाओं का विषय नहीं। और आप इस मार्ग पर जाना चाहते हैं, इस मित्र का सहयोग चाहिए कि श्वासों में भीतर विराजमान वो जो सरगम है, वो जो चैतन्य सत्ता है, वो जो ऊर्जा है, वो जो अनुभव अनंत है, उसका अनुभव मैंने किया, मैं आपको वहां तक ले जा सकता हूं। ओम नमो नारायण। संपूर्ण राष्ट्र को शनि जयंती महोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। श्री शनिधाम शनि तीर्थ हसोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करिए शनि भगवान की दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिले। राष्ट्रवासियों, 6 जून को शनि जयंती महोत्सव है और 6 जून की पूर्व संध्या पर अद्भुत शनिदेव का अनुष्ठान करने जा रहा हूं, रुद्राभिषेक करने जा रहा हूं। राष्ट्रवासियों, आप इस रुद्राभिषेक में और, और शनि तेलाभिषेक में भाग लेना चाहते हैं तो नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबर पर संपर्क करके आप, आप अवश्य शनिदेव के इस अनुष्ठान का हिस्सा बन सकते हैं। मित्रों, साथियों, 6 जून को शनि जयंती है और उसकी पूर्व संध्या यानी 5 जून 2024 रात्रि 12 बजे सैकड़ों हजारों संतों के साथ मैं प्रभु की महाआरती करूंगा। मैं राष्ट्र से निवेदन करता हूं कि इस आरती के दर्शन मात्र से आपका कल्याण होगा। पधारे शनिधाम और करिए इस आरती का दर्शन का आपका कल्याण होगा। नमो नारायण। आज की दाती gurumantra में बात करते हैं 31 मई 2024 की राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की अष्टमी, विक्रम संवत 2081, ज्येष्ठ मास की 18 परविष्टि, शक संवत 1946, ज्येष्ठ 10, तदनुसार शुक्रवार 31 मई 2024। सूर्यग्रहण तिथि अष्टमी है। तिथि का जो समाप्ति काल है सुबह नौ बजकर अड़तीस मिनट, अगली तिथि नौमी होगी। सूर्यकालीन योग विषकुंभ योग है। योग का जो समाप्ति काल है वो शाम छह बजकर पांच मिनट, अगला योग प्रीति होगा।
सूर्यकालीन करण कौलव करण, करण का समाप्ति काल सुबह नौ बजकर अड़तीस मिनट, अगला करण तैतीस होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र शतभिषा नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी राहुदेव है। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है सुबह छह बजकर चौदह मिनट, अगला नक्षत्र पूर्व भाद्रपद होगा और नक्षत्र स्वामी बृहस्पति देव होगा। यानी राहुदेव और बृहस्पति देव के नक्षत्रों में चंद्रदेव का संचरण है। चंद्रदेव कुंभ राशि में है। बारह राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा मैं आपके राशिफल की चर्चा करूंगा, लेकिन उससे पहले आज के ग्रह योग आयोग। प्रातःकालीन लगन वृषभ लगन है। सूर्यदेव, बृहस्पतिदेव, शुक्रदेव वृषभ राशि में, चंद्रदेव, शनिदेव कुंभ राशि में, मंगलदेव, राहुदेव मीन राशि में, बुधदेव मेष राशि में और 31 मई दोपहर बारह बजकर बारह मिनट पर बुधदेव वृषभ राशि में संचरण करेंगे, केतुदेव कन्या राशि। यह ग्रहों का संचरण इसी आधार पर मैंने 31 मई 2024 का राशिफल लिखा। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक है। अवधि छियालीस मिनट है और ये छियालीस मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना उसे अभिजीत मुहूर्त में करें और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। मित्रों साथियों, किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए चौगड़ियों का अपना महत्व है। शुभ का चौगड़िया, लाभ का चौगड़िया और अमृत के चौगड़ियों में यदि आप शुभ कार्य संपन्न करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। सुबह सात बजकर आठ मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर इक्यावन मिनट तक लाभ का चौगड़िया है। आठ बजकर इक्यावन मिनट से लेकर सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट तक अमृत का चौगड़िया है। दोपहर बारह बजकर उन्नीस मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर तीन मिनट तक शुभ का चौगड़िया रहेगा। आज का जो राहु काल है वो प्रातः साढ़े दस से लेकर बारह बजे तक। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। ये सलाह मेरी और मर्जी आप। यात्रा उत्तर दिशा की ठीक रहेगी और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व मीठे दही का सेवन करके यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, समय साधन परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया है। आप किसी भी दिशा में यात्रा करो, मेरी ओर से कोई बंधन नहीं है। आज के दिन जब घर घर से यात्रा के लिए बाहर निकलो, सात कदम उत्तर दिशा की ओर जाए, इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाएंगे, कष्ट कम आएगा। मित्रों साथियों, अति आधुनिक साधन है यात्रा का। यदि इस विधि से यात्रा करेंगे तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा, क्योंकि दिशा तो संभव नहीं, यात्रा बहुत यात्रा के आधुनिक आधुनिक साधन है साथियों मित्रों। लेकिन मैं आपसे जानकारी देना कि ये जनरल प्रोडक्शन है। आप अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली को दिखाना चाहते हैं, क्योंकि आपके बारे में सही जानकारी आपकी जन्म कुंडली से मिलेगी। तो मेरा निवेदन है, नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। अवश्य मैं आपको सहयोग करूंगा। हाँ, जो फोन उठाएंगे वो आपसे कहेंगे कि गुरु महाराज जी से, daati maharaj से बात करनी है तो आपको गौ सेवा करनी होगी। मित्रों और साथियों, मेरा संपूर्ण जीवन गौ गौ सेवा के लिए, मेरी गायें सुखी रहे, मैं ये कार्य करता हूँ। समयकाल परिस्थितियां हमेशा एक सी नहीं रहती साथियों। मेरी आर्थिक स्थिति इस समय थोड़ी सी कमजोर है और मेरे पास गायें हैं, मेरी गायें सुखी रहे, मैं आप लोगों की सेवा में हूँ।
तो ये मेरा आदेश भी लोगों को है कि लोगों से कहिएगा गायों की सेवा करें। तो जो लोग आपको फ़ोन पर कहते हैं कि गायों की सेवा करें तो उसको अदरवाइज मत लीजिएगा, ऐसा मेरा ही निर्देश है। लेकिन मैं धन कमाना नहीं चाहता हूं, नहीं मुझे धन चाहिए। वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए मेरी गायें सुखी रहे, मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं, बाकी आपकी मर्जी। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि 8 बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे तक की होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। 31 मई आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, 31 मई आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो जो उपाय बताने जा रहा हूं ये पूरे वर्ष भर आपको लाभ और सफल देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें। अगर आपका जन्मदिन है इस उपाय को आप स्वयं करें। सर्वप्रथम आज मां भगवती के श्री चरणों में 108 गुलाब के पुष्प अर्पित करें और वहीं बैठकर अर्गला स्तोत्र के साथ पाठ करिएगा। 31 मई आपका जन्म हुआ है तो आप गौशाला में श्रद्धानुसार जौ का दान देना उत्तम रहेगा। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विचे, इस दुर्गा नवराण मंत्र का निरंतर जाप करना कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। मित्रों साथियों, आपका जन्म 31 मई को हुआ है तो हर रोज लगातार लगातार 40 दिन हर रोज सुबह और शाम सूर्य उदय से पूर्व और सूर्यास्त के बाद अपने घर में गूगल का धूप जरूर करें। जब कभी आपको मौका मिले चींटियों को भोजन देना उत्तम रहेगा, गायों को हरा चारा देना उत्तम रहेगा। यदि 31 मई को आपका जन्मदिन, और आज क्योंकि 31 मई और आपका जन्मदिन है, सर्वप्रथम गौशाला में जाएं, जौ का दान दें, गाय को रोटी दें और गरीब निर्धन लोगों को भोजन और वस्त्र का दान देंगे तो पूरा साल खुशियों से बीतेगा, न मनाए। आज की दाती गुरुमंत्र में मैं बात करूंगा आज के राशिफल की। ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि, आपके नाम राशि पर आधारित राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए और बच्चों के। सबसे पहले मैं बात करूंगा मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए चंद्रदेव ग्यारहवें भाव में और ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव राहुदेव और बृहस्पतिदेव के नक्षत्र में संचर करें। ग्रह गोचर समय शुभ सफलता और खुशी का संकेत दे रहा है। पारिवारिक अनुकूलता बनी रहेगी, मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा, साहस और पराक्रम के हर क्षेत्र में सफलता होगी, सुख के साधन बढ़ेंगे, हास्य और प्रयास के क्षणों में परिवार के साथ समय व्यतीत होगा। कैरियर, एजुकेशन, कामकाज, शिक्षा के क्षेत्र में आज जबरदस्त सफलता का योग है। भाग्य आपको पूरा साथ देगा। कामकाज, कारोबार, नौकरी, शिक्षा के क्षेत्र में बेहतरीन प्रदर्शन का अवसर मिलेगा और सफलता और कामयाबी मिलेगी। क्या करें? इच्छाओं का अवलोकन बहुत जरूरी है आज। क्या ना करें, किसी जरूरतमंद व्यक्ति की उपेक्षा ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग मैरून, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है मेष राशि वालों। ओम ह्रीम श्रीम क्लीम हंसो जगत पुरुषते नमः। आज इस मंत्र का जाप करेंगे, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। मेष राशि वालों के साथ साथ बारह बारह राशियों को मां लक्ष्मी का अद्भुत बारह मंत्र बताऊंगा, लेकिन ये बारह मंत्र का जाप सूर्य उदय से पूर्व करना है। और प्रत्येक राशि का व्यक्ति आज के दिन मां भगवती के श्री चरणों में एक कमल का पुष्प या नौ पीले पुष्प अर्पित करेंगे और इस मंत्र की तीन माला जाप करेंगे सूर्य उदय से पूर्व, तो परेशानियां कम होगी और मां लक्ष्मी की कृपा से दिन अच्छा बीतेगा। तो मेष राशि वालों के लिए मंत्र मैंने बता दिया है, ओम ह्रीम श्रीम क्लीम हंसो जगत प्रसुते नमः, इस मंत्र का जाप करें। और अब मैं बात करूंगा वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए चंद्रदेव दसम भाव में संचरण करें, दसम भाव में चंद्रदेव राहुदेव और बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करें। समय शुभ और अनुकूल है। कार्यस्थल पर वर्चस्व बढ़ेगा। कैरियर, कारोबार, नौकरी में उत्तम अवसर और जॉब संबंधी परेशान से मुक्ति मिलेगी। नए नए जॉब संबंधी मसले हल होंगे। मल्टीनेशनल कंपनियों से संबंध बनेंगे। पिता को सफलता मिलेगी। पिता यदि नौकरी में है या कोई कारोबार में है तो उत्तम अवसर के साथ साथ लाभ का संकेत नजर आ रहा है। समाज में मान सम्मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी। सास पराक्रम से रुके हुए कार्य बनेंगे। एजुकेशन और नौकरी और जॉब में शिक्षा के क्षेत्र में रुचि अच्छी रहेगी। इच्छित धन लाभ होगा। ननियाल पर से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बड़ा शुभ है। मान सम्मान, यश और कीर्ति बढ़ेगी। सामाजिक, आर्थिक, पारिवारिक, राजनीतिक क्षेत्र में सफलता के शिखर को छूने का मौका मिलेगा। अच्छे अवसर है। क्या करें? कार्य क्षेत्र में अपनों की सलाह लें, नई टेक्नोलॉजी का प्रयोग करें और धैर्य और संयम से निर्णय ले, सफलता दामन चूमे। क्या ना करें, किसी का नाजायज फायदा न उठाए। शुभ अंक आठ, शुभ रंग भूरा, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है वृषभ राशि वालों। ओम ह्रीं श्रीम नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं मिथुन राशि। नवम भाव में चंद्रदेव, नवम भाव में चंद्रदेव राहुदेव और बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। जिस तरह के घर योगायोग है, कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज और परिवार को लेकर मेहनत, परिश्रम, संघर्ष का पूर्ण फल मिलेगा। संतुलन बना रहेगा। लेन देन के मसले ठीक रहेंगे। सामाजिक वर्चस्व बढ़ेगा। संतों का सानिध्य मिलेगा। धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी और धार्मिक यात्राओं का योग भी है, लेकिन अपनी उच्च आकांक्षाओं को नियंत्रण में रखना बेहतर होगा।
व्यवसाय में रदोबदल नहीं करें, आय और व्यय में संतुलन करें और पारिवारिक जिम्मेदारी पर थोड़ा सा ध्यान दें। यात्रा में सावधानी बरतनी होगी। नौकरी में अच्छे अवसर हैं, शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, रिश्तों की डोर मजबूत होगी, लेकिन फिर भी सावधानी अपेक्षित है। क्या करें? प्रयास करें, मेहनत करें, सोच को सकारात्मक रखें। क्या ना करें, शत्रु को कमजोर ना समझे। शुभ अंक पांच, शुभ रंग सफेद। भाग्य आपके पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है मिथुन राशि। ओम श्रीम श्री नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। न मना रहे। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, धन भाव का स्वामी अष्टम भाव में हो या धन भाव का स्वामी और लाभ भाव का स्वामी, आय भाव का स्वामी सुख भाव में युति बनाकर बैठे, पंचम भाव पर शुक्रदेव की या चंद्रदेव की पूर्ण दृष्टि हो, या शुक्रदेव और चंद्रदेव दोनों आय भाव में बैठे हो, लाभ भाव में बैठे हो, या दूसरे और चौथे भाव के स्वामी शुभ ग्रह की राशि में बैठे हो, तो ये मैंने देखा है कि जीवन को आदमी बड़ा सुखपूर्ण जीता है। अकस्मात सफलताएं मिलती, अकस्मात धन की प्राप्ति होती और जीवन में ऐसे कई बार मौके मिलते हैं धन की कि अकस्मात प्राप्त होता है। ये योग मैंने देखा है, आप भी देख लीजिएगा। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि। अष्टम भाव में चंद्रदेव और अष्टम भाव में चंद्रदेव, राहुदेव और बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचय करें। सितारों की चाल प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत है। मान सम्मान के प्रति सचेत रहे। अनावश्यक व्यवहार बढ़ेगा। स्वयं की लापरवाही से कार्य में हानि का संकेत है और संतान को लेकर परेशानी का संकेत नजर आ रहा है। थोड़ा सा सावधानी है। नियम और कानून के मामले में लापरवाही नहीं करें, लोगों पर अंधा विश्वास नहीं करें, मेहनत और परिश्रम को लेकर चलना होगा। किसी के भरोसे कोई कार्य शुरू नहीं करें। धन हानि भी है, वाहन प्रयोग में सावधानी नहीं प्रति चोट की संभावना भी। डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन करो। क्या करें? पारिवारिक और सामाजिक कार्य में संतुलन बनाएं। क्या ना करें, स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग नीला। भाग्य आपकी पक्ष में केवल केवल तीस परसेंट लाभ का संकेत है। कर्क राशि वालों, ओम ह्रीम श्रीम क्लीम नमो भगवती माहेश्वरी अन्नपूर्णे स्वाहा, इस बीज मंत्र का जाप करेंगे तो कष्ट कम आएगा। नमन। आज महालक्ष्मी के श्री चरणों में नौ पीले पुष्प अर्पित करेंगे और इस मंत्र की तीन माला जाप करेंगे तो दिन अच्छा बीतेगा। नमन। बात करते हैं सिंह राशि। सप्तम भाव में चंद्रदेव, सप्तम भाव में चंद्रदेव, राहुदेव और बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचय करें। ग्रह गोचर उत्तम है, मनोनुकूल कार्य संपन्न होंगे, बड़े लोगों से मित्रता होगी, कार्यक्षेत्र में अधिकारों की वृद्धि होगी, व्यवसाय में इच्छित धन लाभ होगा, पारिवारिक जीवन खुशियों से भरा होगा। विद्यार्थियों और युवाओं को कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में उत्तम अवसर के साथ साथ युवाओं के लिए कैरियर का क्षेत्र मजबूत होगा, शत्रु संबंधी परेशान से मुक्ति मिलेगी और कर्जों की समस्या में कमी आएगी। क्या करें? सामाजिक और मांगलिक कार्यों में परिवार का साथ दें। क्या ना करें? लिखित में कोई समझौता ना करें। शुभ रंग नौ, शुभ रंग गुलाबी। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है। सिंह राशि वालों, ओम ह्रीम पद्मे स्वाहा, इस बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं कन्या राशि। छठे भाव में चंद्रदेव, छठे भाव में चंद्रदेव, राहुदेव और बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचर सितारों की चाल अनुकूलता का संकेत है। साहस और पराक्रम मनोबल होगा। नौकरी और व्यापार के क्षेत्र में उत्तम अवसर के साथ साथ नए लोगों का संबंध आपको लाभ देगा। उच्च अधिकारी, उच्च बड़े लोगों का संबंध बनेगा तो उसका लाभ मिलेगा। कार्य में रुचि अच्छी रहेगी, साहसिक कार्य में सफलता मिलेगी, ऋण और रोग से छुटकारा मिलेगा, शत्रु पक्ष कमजोर होगा। आज विरोधी आज विरोधी भी आपकी प्रशंसा करेंगे, सुख के साधन बढ़ेंगे। युवा और विद्यार्थियों को कामकाज, कारोबार, नौकरी, शिक्षा के क्षेत्र में बेहतर सफलता के संकेत नजर आ रहे हैं। क्या करें? नवीन प्रस्ताव को पारिवारिक सदस्यों की सलाह से स्वीकार करें। क्या ना करें? कार्य सफलता के लिए किसी के साथ धोखा ना करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग क्रीम, भाग्य आपके पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत। कन्या राशि ओम नमः कमल वासन ही स्वाहा, इस बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं तुला राशि। पंचम भाव में चंद्रदेव, पंचम भाव में चंद्रदेव, राहुदेव और बृहस्पतिदेव के नक्षत्र में संचय करें। ग्रह गोचर इस बात का संकेत है कि संतान पक्ष मजबूत होगा, संतान का सहयोग मिलेगा और संतान को कामकाज, कारोबार, शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम अवसर मिलेगा। खेल के मैदान में युवाओं को लाभ मिलेगा और कला के क्षेत्र में उत्तम अवसर है। लेकिन कार्य क्षेत्र में सहकर्मियों से मधुर व्यवहार बनाए, धन के खर्च पर थोड़ा सा नियंत्रण रखें। सभा और सोसाइटी में जाने पर अपना शालीनता और भाषा का परिचय अच्छा होना चाहिए, लेकिन घर परिवार का सहयोग मन में संतुष्टि देगा। युवा किसी कार्य की तलाश में तो सफलता मिलेगी और विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम अवसर मिलेंगे। क्या करें? अपने दायरे में रहकर कार्य करें। क्या ना करें? जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं ले। शुभ अंक तीन, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत तुला राशि वालों। ओम श्रीम ह्रीम क्लीम श्री नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं वृश्चिक राशि। चतुर्थ भाव में चंद्रदेव, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव, राहुदेव और बृहस्पतिदेव के नक्षत्र में संचय करें। इस समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत है। भावनाओं में बहकर निर्णय नहीं करें। जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, गाड़ी, मकान में आज निवेश हानि और परेशानी का संकेत दे रहा है। कार्य क्षेत्र में सफलता मिलना कठिन होगा। लेन देन के कार्य में रकम डूब सकती है और तथाकथित मित्रों से धोखा मिल सकता है। धन और समय का अपव्यय का संकेत, डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन का। व्यवसायिक कार्य में बाधा, अपनों से धोखा, धन की कमी, भाई बंधुओं से कलह और गुप्त कार्य मान सम्मान की हानि का संकेत दे रहे हैं। लापरवाही नहीं करें। क्या करें? सचेत रहें स्वास्थ्य के प्रति, भाषा के प्रति, कार्यों के प्रति, विचारों के प्रति। क्या ना करें? लोगों पर अंधा विश्वास नहीं करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग मेहरबान, भाग्य आपके पक्ष में केवल पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत वृश्चिक राशि वालों। ओम श्री ह्रीम क्लीम श्री सिद्धा लक्ष्मी नमः, इस बीज मंत्र का जाप करने से कष्ट कम होंगे। नमो नारायण। और बात करते हैं धनुराशि। तीसरे भाव में चंद्रदेव, तीसरे भाव में चंद्रदेव, राहुदेव और बृहस्पतिदेव के नक्षत्र में संचय सितारों की चाल अनुकूल है। सास और पराक्रम में वृद्धि होगी, कम्युनिकेशन स्किल अच्छा रहेगा, व्यापार में सफलता मिलेगी, मार्केट के क्षेत्र में उत्तम अवसर के साथ साथ साहस और सजगता दिखाने से कार्यों में लाभ मार्ग प्रशस्त होगा। कारोबारी अड़चने दूर होगी, नए व्यवसाय की योजना फलीभूत होगी, धार्मिक यात्रा सफल रहेगी। कैरियर और एजुकेशन के दृष्टि से युवाओं और विद्यार्थियों को अच्छा संकेत नजर आ रहा है।
यदि आप राजनीति के क्षेत्र संबंध है तो सफलता उत्तम मिलेगी। सरकारी नौकरी में आप प्रयासरत है तो लाभ मिलेगा और शिक्षा में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। क्या करें? भूमि, वाहन और निजी संपत्ति में नियमों का पालन बहुत जरूरी, चाहे खरीद रहे हो चाहे बेच रहे हो। क्या ना करें, अपनों की इच्छा का अनादर ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग पीला। भाग्य आपके पचासी परसेंट लाभ का संकेत है धनराशि वालों। ओम ह्रीं महालक्ष्मी नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि, लेकिन उससे पहले छोटा सा सुंदर आपका उपाय, आपकी समस्या का समाधान। बहुत से मित्रों ने कहा कि विवाह संबंधी परेशानी के निवारण के लिए बारह के बारह राशियों के लिए उपाय बताए। मित्रों नियम बना दीजिए, हर रोज उगते हुए सूर्य को जल देना बड़ा उत्तम रहेगा। और सूर्य को जल देने के बाद भगवान शिव के शिवलिंग पर जल से अभिषेक करें। तत्पश्चात 108 बेलपत्र पर सफेद चंदन से ओम लिखकर भगवान शिव को अर्पित कर दीजिए। लगातार 40 सोमवार करके देखेगा, पारिवारिक और वैवाहिक परेशानी से मुक्ति मिलेगी, मिल जाएगी। नमन। और बात करते हैं मकर राशि, दूसरे भाव में चंद्रदेव, दूसरे भाव में चंद्रदेव राहुदेव और बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचय करें। घरेलू जिम्मेदारियों को पूरा करने में आप सक्षम होंगे। आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा। सामाजिक सेवाओं का अवसर और समाज में आपका वर्चस्व बढ़ेगा। कुटुंब कंधा से कंधा मिलाकर खड़ा रहेगा और धन की प्राप्ति भी होगी। लेकिन स्वजन और मित्रों से मधुर व्यवहार बनाकर रखें। यात्रा में सावधानी बरतें। बुजुर्गों की सलाह से काम करेंगे तो आर्थिक सुधार भी होगा। युवा और विद्यार्थियों के लिए कैरियर हो चाहे एजुकेशन हो, कामकाज और कारोबार, हर जगह बेहतर प्रदर्शन का सुअवसर प्राप्त होगा। परिणाम स्वरूप पदोन्नति हो सकती है, नई जिम्मेवारी मिल सकती है, इंक्रीमेंट हो सकता है। अच्छा रहेगा आज का दिन। शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम अवसर मिलेगा। क्या करें? सामाजिक और धार्मिक और मांगलिक कार्य में परिवार का साथ दें। क्या ना करें? व्यर्थ का विवाद न बढ़ने दे। शुभ अंक चार, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पास साठ परसेंट लाभ का संकेत मकर राशि वालों। ओम लंग लक्ष्मण नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के चंद्रदेव लगन भाव में संचय करें। लगन भाव में चंद्रदेव राहुदेव और बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचय करें। ग्रह गोचर उत्तर में समय आपका साथ देगा। सब सब विवेक से कार्य संपन्न होंगे। आपके प्रभाव और कुशल व्यवहार से कर्मचारियों का पूर्ण सहयोग मिलेगा और कार्यक्षेत्र में सफलता हासिल करेंगे। मानसिक स्थिति प्रसन्नतादायक और संतोषपूर्ण रहेगी। समय युवाओं के लिए उत्तम है, चाहे कामकाज हो, चाहे कारोबार हो, चाहे नौकरी हो, चाहे सरकारी नौकरी हो, चाहे प्राइवेट जॉब हो। आर्थिक स्थिति पहले से मजबूत होगी और शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। क्या करें? कार्य क्षेत्र में नए प्रस्ताव घर के बुजुर्गों की सलाह से स्वीकार करें। क्या ना करें? जी, अपने जीवन में आज के दिन ईर्ष्या और कुंठा नहीं पाले। शुभ अंक पांच, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है कुंभ राशि वालों। ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलाले प्रसिद्ध प्रसिद्ध श्रीम ह्रीम श्रीम ओम, इस बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। बात करते हैं मीन राशि। बारहवें भाव में चंद्रदेव और बारहवें भाव में चंद्रदेव राहुदेव और बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचय करें। सितारों की चाल प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत दे रही। सोच विचार कर कार्य करें, किसी को धन उधार नहीं दें।
और सरकारी मामलों में लापरवाही नहीं करें, नियमों का पालन करें, जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं ले और निजी रिश्तों में पवित्र और पारदर्शिता रखें। जीवन साथी से टकराव नहीं हो, इस बात का विशेष ध्यान रखें। धैर्य रखना बहुत जरूरी है। परिवार में किसी का स्वास्थ्य प्रभावित होता है, कार्यक्षेत्र में लड़ाई और झगड़े से बचे, वाद विवाद से दूर रहे। विशेष रूप से वाणी पर संयम बरतने की जरूरत है। आपके स्वभाव का में क्रोध आपको आज नुकसान दे जाएगा। क्या करें? परिवार की सुने, परिवार के साथ रहे और कार्यक्षेत्र में स्थिर मन से बने रहे। क्या ना करें, किसी का भी बुरा नहीं करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पास केवल चालीस परसेंट लाभ का संकेत है मीन राशि वालों। ओम श्रीम ह्रीम क्लीम महालक्ष्मी नमः, इस बीज मंत्र का जाप करने से कष्ट और परेशानियों में कमी आएगी। सूर्योदय से पहले तीन माला जाप करिएगा और माँ लक्ष्मी के चरण में नौ पीले पुष्प अर्पण करने से सारा दिन खुशियों से बीतेगा। नमस्कार। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आंकलन। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो मानो आपकी। हाँ, आकलन मेरा था और मेरे से कोई भूल हो गई हो, दोनों हाथ जोड़कर आपसे क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमस्कार। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई, आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों।
मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए, और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।